नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका अड्डा स्कूल में, ठीक है, जहाँ पर हम आपकी ऑनलाइन क्लास लेते हैं। तो हम यहाँ पर अभी नाइन्थ क्लास की क्षितिज पाठ्य पुस्तक का पार्ट दो ल्हासा की ओर के बारे में पढ़ रहे हैं। इसका जो हम चैप्टर पढ़ रहे हैं वो आपके पाठ्य पुस्तक से जो है वर्ड टू वर्ड मैं आपको पढ़ा रही हूँ और उसके नए शब्दों के बारे में आपको वो पाठ समझाती जा रही हूँ, ठीक है। तो मतलब हम कहने का है कि जो है हम पाठ को विस्तार से पढ़ रहे हैं। तो हमने इससे पहले की वीडियो देखने के लिए यहाँ पर मैं आपकी पाठ्य पुस्तक का जो पृष्ठ नंबर है, पेज नंबर है 27 से लेकर और जो है आगे के आगे का हम पढ़ेंगे। इससे पहले की आपको पाठ पढ़ने के लिए हमारी पहले वाली वीडियो देखिए ताकि आपको यह पाठ जो है इसके आगे का समझ में आ सके। तो हमने वीडियो पार्ट में, वीडियो वन के पार्ट में हमने यह पढ़ा था कि जो है सुमिति जो है, जो कि लेखक के मित्र हैं, वो लेखक को लेकर जो है तिब्बत जा रहे हैं। और तिब्बत जाने के लिए वो किस टाइम जा रहे हैं, वो 1929 और 1930 की बात है। तो उस समय देश तो आज़ाद नहीं था और सब जगह मतलब बॉर्डर वगैरह थे, तो आम मतलब बहुत तकलीफ होती थी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए। तो वो क्या करते हैं, एक छदम वेश धारण कर कर जाते हैं। छदम वेश मतलब कि अपना रूप बदल कर, ठीक है। तो वो कैसा रूप धारण करते हैं, वो जो है एक भीखमंगे का रूप धारण कर कर दोनों लोग जाते हैं। और जो है जब वो जा रहे हैं तो उन्हें जाते हुए रास्ते में बहुत सारी तकलीफें भी हुई, ठीक है, क्योंकि वो एक पहाड़ी रास्ता है। और जो है दूसरी बात क्या कि उन्हें बहुत अच्छा भी लगा वहाँ पर, क्योंकि एक नया तिब्बत समाज देखने को मिला कि वहाँ पर छुआछूत नहीं थी, जाति प्रथा नहीं थी, औरतें पर्दा नहीं करती थी, मतलब बहुत एक तरीके से बहुत खुले विचारों वाला समाज था। और उन्होंने क्या देखा कि जो है जगह जगह जो है लोग, जो कि चीनी लोग अपना किला छोड़कर जा चुके थे, वहाँ पर किसान लोगों का बसेरा हो गया है और वहाँ पर वो अच्छे से रहने लगे हैं, ठीक है। और उन्होंने क्या देखा था कि जो है वहाँ पर जब वो गए थे तो उन्होंने वहाँ की चाय पी। उन्होंने वहाँ पर एक समाज में ये बात, तिब्बत समाज में बात और जानी कि अगर आपको चाय पीनी है तो कहीं से खरीदने की ज़रूरत नहीं है, अपना सामान अपने साथ लेकर चलिए और किसी भी घर में जाकर सास बहू जो भी वहाँ हो उससे कह दीजिए तो वो आपको चाय बनाकर दे देगी। एक बात और कि अगर आपको उन पर ट्रस्ट ना हो, विश्वास ना हो कि भाई आप जितना उन्हें नमक या जितना उन्हें मक्खन दे रहे हो, स्पेशली मक्खन, कि आपका जो है वो चाय में नहीं डालेंगी, तो भाई आप किचन तक जा सकते हो और जाकर अपनी चाय खुद बना सकते हो, ठीक है। तो उन्होंने आ, लेखक ने जो है यहाँ पर ये विशेषताओं को जो है उजागर किया है, ये हमें बताया है।
ठीक है। उसके बाद जो है वहाँ पर चाय जो है एक स्पेशल बर्तन में पी जाती थी, मतलब परस के किस बर्तन में दी जाती थी, एक टोटीदार बर्तन में दी जाती थी। और आज मतलब अब भी आप देखेंगे तो वो चाय किस में पी जाती है, आ, एक तरीके से एक आ, लकड़ी के प्यालों में वहाँ पर चलते हैं तो उसमें वो चाय जो है लोग पीते हैं। जैसे हम कप्स वगैरह यूज करते हैं तो वो उन चीज़ों का यूज़ करते हैं। फिर हमने क्या देखा कि जो है उन्हें जो है डांडा ठोंडला की तरफ बढ़ना था, उस ऊंचाई की तरफ। उस रास्ते में कौन मिलते थे, चोर डकैत मिलते थे, ठीक है। तो जो डकैत लोग होते थे वो क्या करते थे कि जो है पहले लोगों को मार देते थे और उसके बाद जो है उनकी उनको लूटते थे। अगर मान लो भाई किसी के पास पैसे भी नहीं हुए और उनको लूट भी लिया, वो जान से भी जाते थे। लेकिन इतना सब कुछ अत्याचार हो रहा था, लेकिन वहां पर जो है कोई देखने वाला ही नहीं था। क्यों? क्योंकि वो बहुत ऊंचाई पर थे और वहां का सरकार जो है इतनी कानून व्यवस्था पर पैसा नहीं खर्च करती थी कि उनको पकड़ा जा सके कि भाई कोई खुफिया एजेंसी लगाए। ये कह सकते हैं कि वहां पर कोई हथियार का कानून नहीं था। सब लोग जो है सिर्फ और सिर्फ अपने आ, मतलब जो है पिस्तौल हो गई या बंदूक हो गई, उसको ऐसा ऐसे लेकर चलते थे जैसे कि आम लोग जो है लाठी लेकर चलते हैं। किसी को बंदूक मारना ऐसा था वहां पर कि किसी पे डंडे बरसाना। तो इसके बारे में ही बताया है, ठीक है। जब जो है वहां से लेखक और सुमिति देखते हैं कि कोई उनकी तरफ आ रहा है तो वो क्या करते थे, वो बिल्कुल भीख मांगू की तरह भीख मांगने लग जाते थे। कैसे? अपनी टोपी उतार कर, जीभ निकाल कर क्या कहते थे, दया दया, कुची कुची, एक पैसा, है ना, ये सब कहने लग जाते थे। तो अब हमने क्या जाना कि जब वो जो है भयानक रास्ता वो पार कर लेते हैं तो उन्हें जो है लनखौर की तरफ बढ़ना होता है। तो अब जो है वो लोग थक भी चुके होते हैं, तो जो है लेखक क्या सोचते हैं कि अब हमें फिर सोलह सत्रह हजार फीट जो है ऊंची चढ़ाई चढ़नी है, तो अब हम ऐसे तो नहीं चढ़ पाएंगे। तो वो सुमिति से क्या कहते हैं कि जो है तुम क्या करो, घोड़े का इंतजाम करो, अगर हमारे पास घोड़े आ जाएंगे तो हम भी आसानी से पहुंच जाएंगे और हमारा सामान भी आसानी से पहुंच जाएगा। तो चलिए अब जो है हम इस वीडियो में दूसरे दिन की तरफ बढ़कर और पढ़ते हैं। दूसरे दिन हम घोड़ों पर सवार होकर ऊपर की ओर चले। ऊपर की ओर चले मतलब लनखोर में जो उसकी चढ़ाई थी उसको चढ़ना उन्होंने स्टार्ट किया। डांडे से पहले एक जगह चाय पी। जब जो है मतलब जब ऊंची जमीन पर जाने से पहले, डांडे का मतलब मैंने आपको बताया था ना क्या होता है, ऊंची जमीन होती है, वहां पर उन्होंने जाने से पहले जो है एक जगह रुककर क्या किया, चाय पी।
और दोपहर के वक्त डांडे के ऊपर जा पहुँचे। वहाँ से वो ऊपर पहुँच गए। हम समुद्र तल से 17-18 फीट ऊँचे खड़े थे। कितने ऊँचे खड़े थे वो समुद्र फीट से? 17-18 फीट की ऊंचाई पर, मतलब इतना वो ऊपर चढ़ चुके थे। हमारी दक्षिण तरफ पूरब से पश्चिम की ओर हिमालय के हजारों श्वेत शिखर चले गए थे। मतलब वहाँ के बारे में बता रहे हैं कि बर्फ ढके हुए पहाड़ जो थे वो उनके जो है सब निकलते जा रहे थे। भीटे की ओर दिखने वाले पहाड़ बिल्कुल नंगे थे, ना वहाँ बर्फ की सफेदी थी ना किसी तरीके की हरियाली। जो ने भीटे की तरफ जो पहाड़ दिख रहे थे, मतलब वो एक तरीके से बिल्कुल सुनसान थे, ना वहाँ हरियाली थी ना वहाँ जो है बर्फ थी, बस ऐसे ही खड़े हुए हैं। ठीक है, उत्तर की तरफ आ, उत्तर की तरफ बहुत कम बर्फ वाली चोटियाँ दिखाई दे रही थी। उनके उत्तर दिशा, उत्तर की तरफ जब वो देख रहे थे तो बहुत कम बर्फ वाली, थोड़ी बहुत बर्फ वहाँ पर पड़ी हुई थी, दिखाई दे रही थी। सर्वोच्च स्थान पर डांडे के देवता का स्थान था। पीपीटी प्लीज। हाँ, जब वहाँ के वो बहुत अच्छे स्थान पर पहुँच गए तो वहाँ के जो है देवता का स्थान था, जो कि आप जो है ये पिक्चर देख पा रहे हैं, जो पत्थरों के ढेर, जानवरों की सींगों और रंग बिरंगे कपड़ों की झाड़ियों से सजाया गया था। वहाँ के मंदिरों में यही मतलब सजावट की विशेषता होती थी कि जानवरों के सींग जो होते थे उनको लगा दिया जाता था, और जो है छोटे-छोटे कपड़ों की जो है चीरे को फाड़ कर उससे सजाया जाता था। तो जैसे कि आपको दिख रहा है ये, ऐसे ही मंदिर के पास वो पहुँच गए। अब हमें बराबर उतराई पर चलना था। चढ़ाई तो चढ़ाई तो कुछ दूर थोड़ी मुश्किल थी, लेकिन उतराई बिल्कुल भी नहीं। अब जो है उन्हें जो है सिर्फ और सिर्फ चढ़ाई पर चलना था, और वो चढ़ाई कैसी थी, इतनी मुश्किल, मतलब थोड़ी बहुत मुश्किल थी, बहुत ज्यादा नहीं थी, और उतरना तो बिल्कुल भी नहीं। हमने देखा है ना, जब हम पहाड़ों पर घूमने जाते हैं तो चढ़ना बहुत कठिन रहता है, जब उतरते हैं तो इजीली उतर जाते हैं। यानी कि अगर हमें जाने में दो घंटे लगे तो आने में हमें जो है डेढ़ घंटा करीब में हम आ जाते हैं, थोड़ा आसानी होती है उतरने में, जो है थोड़ा मुश्किल थी, लेकिन उतराई बिल्कुल नहीं। शायद दो एक और सवार साथी हमारे साथ चल रहे थे, वो वहाँ पर अकेले नहीं थे, ठीक है, उनके साथ जो है ऐसे ही रहा, फिर राहगिरी जो होते हैं और चलने वाले जो है दो चार साथी और चल रहे थे। ठीक, मेरा घोड़ा कुछ धीमे चलने लगा, मैंने समझा कि चढ़ाई की थकावट के कारण ऐसा कर रहा है। जो कि लेखक का घोड़ा था वो क्या हुआ, अब उतरते वक्त वो क्या करने लगा, थोड़ा सा धीरे चलने लगा। तो लेखक को लगा कि भाई सत्रह हजार अठारह हजार फीट ऊंचाई चढ़ना, तो वो घोड़ा उनका जो है थक चुका है, इसलिए वो ऐसा कर रहा है। और उसे मारना वो नहीं चाहते थे, वो मतलब मार कर उसे तेज तेज चलाना नहीं चाहते थे, ठीक है, क्यों भाई किसी आ, आ, मतलब ऐसे को क्यों मारना है जो उनकी इतनी सहायता कर रहा है, उनका सोचना ऐसा था, नहीं मारना चाहते थे। धीरे धीरे वे बहुत पिछड़ गया और मैं दनकीनो वस्तुओं की तरह अपने घोड़े पर झूमता हुआ चला गया, ठीक है। मतलब धीरे धीरे क्या हुआ, सब लोग आगे निकल गए, सुमिति जी भी आगे निकल गए और जो वो सवार थे जो उनके साथ चल रहे थे वो भी आगे चले गए, लेकिन वो दनकीनो वस्तु की तरह अपने घोड़े पर झूमता हुआ चल रहा था। यहाँ पर जो दनकीनो वस्तु की बात की गई है, एक ये एक नॉवल है, उसमें एक यात्री है जो कि घोड़े पर सवार होकर सब जगह जाया करता था, उनके अपनी मतलब उन्होंने तुलना उनसे की है। वो चलने लगे थे, जान ही नहीं पड़ रहा था कि घोड़ा आगे जा रहा है या पीछे, यानी घोड़ा इतना धीरे चल रहा था कि उन्हें पता ही नहीं लग रहा था कि वो आगे की तरफ जा रहे हैं या जो है पीछे की तरफ जा रहे हैं। जब मैं जोर देने लगता तो वह और सुस्त पड़ जाता, यानी जब घोड़े को वो लगाम देने लगते कि भाई आगे चलो तो वो क्या, तो वो और धीरे पड़ जाता, ठीक है, जो है पड़ जाता। अब एक जगह दो रास्ता फूट रहे थे, फूट रहे थे मतलब कि दो रास्ते निकल रहे थे, ठीक, दो रास्ते फूट रहे थे। मैं बाएं का रास्ता ले डेढ़ में, आ, मील, आ, मील डेढ़ मील चला गया। यानी लेखक ने क्या करा कि वो बाईं तरफ मुड़ गए, दाईं तरफ मुड़ने की बजाय वो बाईं तरफ मुड़ गए और जो है कम से कम एक डेढ़ मील वो आगे चल दिए। आगे घर में पूछने से पता चला कि लनखोर का रास्ता दाहिने वाला था। जब उन्होंने देखा कि अरे यहाँ तो कोई नजर ही नहीं आ रहा है, है ना, तो कहीं मैं गलत तो नहीं आ गया। तो जब उन्होंने वहां के लोगों से पूछा कि भाई लनखोर का रास्ता किधर है, तो उन्होंने बोला कि जहां से दो रास्ते आ रहे थे तो आप बाईं तरफ आ गए हैं, वहां से आपको दाईं तरफ जाना है, ठीक है। फिर लौटकर जो है उसी रास्ते को पकड़ा, फिर वो फिर दोबारा चले। एक तो उनका घोड़ा धीरे चल रहा था और ऊपर से वो रास्ता भटक गए, तो फिर वो आगे बढ़कर जो है दाईं तरफ चले गए। फिर चार पांच बजे के करीब मैं गांव से मील भर पर था तो सुमिति इंतजार करते हुए मिले। अब क्या हुआ, जब वो गांव में पहुंचने ही वाले थे तो सुमिति वहां उनका वेट कर रहे थे कि भाई कहाँ रह गया, ठीक है, इंतजार मिले। मंगोलों का मुंह वैसे ही लाल होता है। जो सुमिति जो थे उनके जो दोस्त थे वो आ, क्या आ, मतलब एक तरीके मंगोल थे वो, ठीक है। तो यहाँ मंगोलों के बारे में आ, लेखक ने बताया है कि एक तो वैसे ही उनका चेहरा बहुत लाल होता है और अब तो वे पूरे गुस्से में थे, तो सुमिति जी पूरे गुस्से में थे, यानी गुस्से में उनका चेहरा बिल्कुल लाल हो गया था। हम जो है मुहावरे में भी यूज करते हैं ना ऐसा शब्द, गुस्से से लाल होना, मतलब लाल चेहरा लाल होना मतलब कि गुस्सा करना। तो यहाँ पर एक तरीके से उन्होंने मुहावरे का प्रयोग किया है। उन्होंने कहा, यानी सुमिति ने उनसे क्या कहा, मैंने दो टोकरी कंडे फूंक डाले। अब कंडे किसके बारे में बात हुआ है, नया शब्द ये क्या आया है, क्या कंडे, है ना, कंडे एक तरीके से कह सकते हैं उपला, एक आम भाषा में बोलते हैं उपला, यानी कि जो गाय भैंस के गोबर से बनाया जाता है, उसके बारे में बात हो रही है। उन्होंने क्या कहा कि मैंने दो टोकरी कंडे फूंक डाले, तीन तीन बार चाय को गर्म किया, ठीक है, और मैंने बहुत नरमी से जवाब दिया। तो सुमिति बोले कि भाई लेकिन मेरा कसूर नहीं है मित्र, देख नहीं रहे हो कैसा घोड़ा मुझे मिला, मैं तो रात तक के पहुंचने की उम्मीद कर रहा था। तो जो है उन्होंने क्या किया, बिना कुछ सोचे समझे जो है कि उन्होंने अपनी गलती नहीं निकाली, उन्होंने तुरंत अपनी सारी गलती जो है घोड़े पर डाल दी कि भाई मेरी गलती नहीं है, मैं तो जो है आ ही रहा था, लेकिन मुझे घोड़ा ऐसा मिला इतनी धीरे धीरे चल रहा है। और उन्होंने उन्हें ये बात नहीं बताई कि वो रास्ता भी भटक गए थे इसलिए वो और लेट हो गए हैं, उन्होंने सिर्फ घोड़े की बात बताई, ठीक है, लेकिन मेरा कसूर नहीं है मित्र, देख नहीं रहे हो कैसा घोड़ा मिला है, मैं तो रात तक पहुंचने की उम्मीद रखता था। मतलब उन्हीं को बोल रहे हैं कि भाई मैं तो रात तक पहुंचने वाला था, मैं तो जल्दी आ गया, तुम्हें मेरा शुक्रगुजार करना चाहिए। ठीक, ये तो चलो थोड़ी हंसी मजाक की बात हो गई। खैर, सुमिति को जितनी जल्दी गुस्सा आता था उतनी ही जल्दी वह ठंडा भी हो जाता था। तो सुमिति को ठीक है वो गुस्से में थे, लेकिन जब ये सब बातें जो है लेखक ने उन्हें बताई तो उनका गुस्सा शांत हो गया। लनखोर में वह एक अच्छी जगह पर ठहरे थे, यहाँ भी उनके अच्छे यजमान थे। पहले चाय सत्तू खाया गया और राम रात को गर्मा गर्म थुकपा थुकपा मिला, ठीक है। तो वहां पर भी जो है सुमिति के जान पहचान थे, बहुत सारे यजमान थे, तो उन्हें वहां भी रहने की बहुत अच्छी जगह मिल जाती है। और क्या होता है वहां पर, वो क्या करते हैं, पहले उन्होंने चाय सत्तू खाते हैं, ठीक है। अब सत्तू, बहुत सारे लोग हैं जो गर्मियों में सत्तू का प्रयोग करते होंगे। क्या होता है, एक तरीके से भुने हुए चने का आटा, भुने हुए चने का आटा या क्या जौ का भी होता है, ठीक है, भुने हुए चने या फिर जौ का आटा, उस इसको बारीक पीस लिया जाता है और इसको जो है गर्मियों में जो है आ, अपने भारत में प्रयोग होता है, उसको घोलकर पी लिया जाता है, ठीक है। और उन्होंने क्या किया, रात को गर्मा गर्म थुकपा मिला। थुकपा एक वहां की भाषा का शब्द है, वो क्या कि जो यही सब चीजें होती है उसको मांस के साथ खाया जाता है। वहां का एक आ, कह सकते हैं कि आ, खाना है, है ना, वहां की डिश है। तो उन्हें वो खाना मिला, उन्होंने जो है वो रात को गर्मा गर्म थुकपा खा लिया। अब हम आ, टिनरी के विशाल मैदान में थे। उस अब वो कहाँ थे, वो टिनरी पहुंच चुके थे।
विशाल मैदान में थे, जो पहाड़ों से गिरा टापू सा मालूम होता था, जिसमें दूर एक छोटी सी पहाड़ी मैदान के भीतर दिखाई पड़ती थी। मतलब जो है बहुत दूर था, एक तरीके का एक टापू था जहां पर जो है छोटी-छोटी पहाड़ी मैदान दिखाई पड़ते थे। उसी पहाड़ी का नाम है टिनरी समाधि गिरी। ठीक है, उस पहाड़ी का क्या नाम उन्होंने बताया है? टिनरी समाधि गिरी। ठीक, आसपास के गांव में भी सुमिति के कितने ही यजमान थे। मतलब वहां जो सुमिति थे, जो एक मंगोल पुरुष हैं जो उन्हें लेकर गए हैं भीख मंगे के वेश में, तो वहां पर उनके जान पहचान के बहुत सारे लोग थे। कपड़े की पतली पतली चीरी बत्ती के गंडे खत्म नहीं हो सकते थे। अब यहाँ पर जो चीरी बत्ती के बारे में बात की गई है, क्योंकि जो सुमिति थे वो हाँ, पहले से ही बुद्ध को बहुत मानते थे, तो वहाँ क्या होता था कि जैसे हम विश मांगते हैं तो वो जो कपड़ा होता है उसकी एक छोटी-छोटी बत्तियां बनाते हैं और उस पर अपनी विश लिखते हैं, एक तरीके से मंत्र लिखते हैं। और वो लोग ये मतलब सोचते हैं कि इसको जितना ज़्यादा बांटेंगे तो उनकी विश उतनी जल्दी पूरी होगी। तो वो वहां से वो भी लेकर चले थे जो कि उन्हें अपने जान पहचान के लोगों को वो बांटनी थी। ठीक है, अब जो है क्योंकि बोध गया से लाए कपड़े के खत्म हो जाने पर किसी कपड़े के बोध गया का गंडा बना लेते थे। ये उस विशी विष के बारे में ही बात की गई है। अब वह अपने यजमानों के पास जाना चाहते थे। मैंने सोचा यह तो हफ्ता भर उधर ही लगा देंगे। ठीक है, क्योंकि उन्हें लगा कि अगर ये छोटी छोटी सी ये चीरी बांटने लगे तो ऐसे तो ये सब जगह जाएंगे तो कम से कम हफ्ता भर वेस्ट हो जाएगा। ठीक है, मैंने उनसे कहा जिस गांव में ठहरना हो उसमें भले ही गंडे बांट दो। यानी उन्होंने कहा कि जहां आपको रुकना हो, ठीक है, उसमें तो बेशक ये सब बांट दो, लेकिन आप जो है इधर उधर मत जाओ। और इसके लिए क्या करूंगा, अगर आप ऐसा करते हो, वहां नहीं जाते हो, एक तरीके से उन्हें लालच दिया, तो इसके लिए मैं तुम्हें ल्हासा पहुंचकर रुपए दे दूंगा। ठीक है, मतलब उनसे रिक्वेस्ट करी कि भाई तुम मत जाओ, अगर तुम नहीं जाते हो तो मैं तुम्हें इसके बदले पैसे दे दूंगा। सुमिति ने स्वीकार किया। सुमिति ने कहा चलो ठीक है भाई, मैं नहीं बांटता हूँ। ठीक है, और ल्हासा कौन सी जगह थी? तिब्बत की राजधानी, जिसके बारे में हम ये पाठ पढ़ रहे हैं। ठीक है, दे दूंगा। सुमिति ने स्वीकार कर लिया। दूसरे दिन हम भरिया ढूंढने की कोशिश की। ठीक है, क्या ढूंढने की कोशिश की? भरिया ढूंढने की कोशिश की, लेकिन कोई ना मिला। सवेरे ही चल दिए होते तो अच्छा होता। भरिया मतलब क्या होता है? भारवाहक। भरिया मतलब भारवाहक, एक तरीके से कह सकते हैं कि कोई भी आ, भार ढोने वाला, जैसे कि घोड़ा, गधा, जिसपे कि को जो भी वहां पर चलता हो, उस पर उन्होंने सोचा था कि भाई रख के हम जो है अपनी जगह पर पहुंच जाएंगे, लेकिन जो है कोई नहीं मिला। तो उन्होंने क्या कहा कि अगर हम सवेरे ही चल दिए होते तो जो है मिल जाता, लेकिन अब क्या 10-11 बजे की तेज धूप में चलना पड़ रहा था। तिब्बत की धूप भी बहुत कड़ी मालूम होती है। उन्होंने कहा कि तिब्बत में जो है जब 11-12 बज जाते हैं तो बहुत बहुत ही ज्यादा कड़ी धूप वहां हो जाती है। आप दो बजे सूरज की ओर मुंह कर कर चल रहे हैं, ललाट धूप से जला जा रहा है, है ना। ललाट मतलब मुख, है ना, क्योंकि सूरज की तरफ जो है वो अपना मुख कर कर चल रहे हैं तो उनका मुख क्या हो रहा है, जो है वो जला जा रहा है और पीछे का कंधा बर्फ हो रहा है। ठीक, फिर हमने पीठ पर अपनी अपनी चीजें ला दी, डंडा हाथ में लिया और चल पड़े, क्योंकि कोई तो उन्हें नहीं मिला था जो कि उनका सामान ढोकर जा सके, तो उन्होंने अपनी अपनी चीजें अपने सामान पीठ पर लादा और वो आगे की तरफ जो है चल पड़े। यदि सुमिति के परिचित टिनरी में भी थे, लेकिन वह एक और यजमान से मिलना चाहते थे। मतलब वहां भी जो है टिनरी जो जगह थी वहां पर भी उनके परिचित थे, लेकिन जो है एक वो बहुत खास इंसान से मिलना चाहते थे। ठीक है, इसलिए आदमी मिलने का बहाना कर शेख विहार की ओर चलने के लिए कहा। उन्होंने क्या कहा कि भाई मैं इधर नहीं जा रहा हूँ, अब हम जो है शेखर विहार की ओर चलते हैं, वहां पर मुझे किसी यजमान से मिलना है, ऐसा सुमिति ने लेखक को कहा। ठीक है, तिब्बत की जमीन बहुत अधिक छोटे बड़े जगीदारों में बटी है। अब ये तिब्बत समाज के बारे में बता रहे हैं कि बहुत सारे जो जगीदार हैं वहां पर जो है छोटे छोटा हिस्सा बटा हुआ है। इन जागीरों का बहुत ज्यादा हिस्सा मठों यानी विहारों के हाथ में है। अपनी अपनी जागीर में हर एक जागीरदार कुछ खेती खुद भी कराता है, जिसके लिए मजदूर बे, बेगार में मिल जाते हैं। यानी उन जागीरदारों लोग क्या करते हैं कि जो जगह है उस पर खेती कराते हैं, जिसके लिए कि मजदूर जो है वो इजीली मिल जाते हैं। खेती का इंतजाम देखने के लिए वहां कोई भिक्षु भेजा जाता है। ठीक है, भिक्षु भेजा जाता है जो जागीर के आदमियों के लिए राजा से कम नहीं होता। मतलब जो वहां काम हो रहा होता है उसको देखने के लिए एक भिक्षुक को भेजा जाता है, जो कि वहां के लोग उसको क्या मानते एक तरीके से राजा की उपाधि देते हैं। ठीक है, भेजा जाता है जो जागीर के आदमियों के लिए राजा से कम नहीं होता है। शेखर की खेती के मुखिया भिक्षु, ठीक है, जो कि शेखर की वहां खेती थी उसके जो मुखिया थे, मतलब जो वहां पर देखते थे, ठीक, उनका क्या नाम यहाँ पर बताया गया है, नमसे। वो बड़े भद्र पुरुष थे, यानी एक तरीके के बहुत जेंटलमैन थे। भद्र का मैंने आपको मतलब बताया है ना, क्या होता है, सज्जन व्यक्ति, बहुत भद्र पुरुष थे। वह बहुत प्रेम से मिले, उन लोगों से बहुत अच्छे से मिले। हालांकि उस वक्त मेरा भेष ऐसा नहीं था कि उन्हें कुछ भी ख्याल करना चाहिए था। यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि भाई मैं तो एक आ, एक तरीके से भीख मंगे के वेश में गया था ना, अगर वो मुझसे अच्छे से नहीं मिलते उस वेश में तो भी चलता, लेकिन फिर भी वो इतने अच्छे व्यक्ति थे कि वो मुझसे बहुत अच्छे से मिले। ठीक है, यहाँ एक अच्छा मंदिर था जिसमें कंजूर यानी कि बुद्ध वचन अनुवाद की हस्तलिखित 103 पोथियां रखी हुई थी। उन्होंने कहा कि वहां पर एक बहुत अच्छा मंदिर था जहां पर कि जो है बुद्ध वचन, बुद्ध की जो है हस्तलिखित हाथों से लिखी हुई 103 पोथियां रखी हुई थी। मेरा आसन भी वहीं लगा, वहीं लग गया। ठीक है, उन्होंने क्या किया, अपने बैठ, आसन मतलब बैठने का स्थान, उन्होंने वहीं पर बैठ गए वो, और वहां वह बड़े मोटे कागज पर अच्छे अक्षरों में लिखी हुई थी। जो वहां पर जो बुद्ध वचन लिखे हुए थे वो जो है मोटे कागज पर बहुत अच्छे अक्षरों में लिखे हुए थे, मतलब बहुत अच्छे से उन्हें वो पढ़ पा रहे थे। एक एक पोथी पंद्रह पंद्रह सेर से कम नहीं रही होगी, मतलब पंद्रह पंद्रह सेर की एक पोथी थी वो। सुमिति ने फिर आसपास अपने यजमानों के पास जाने के बारे में पूछा। फिर सुम जब वो पढ़ने लगे तो सुमिति फिर कहने लगे कि भाई अभी मेरे पास जो है वो थोड़े से गंडे बचे हुए हैं, तो बताओ मैं क्या करूं। अब उन्होंने क्या किया, मैं अब पुस्तकों के भीतर था इसलिए मैंने उन्हें जाने के लिए कह दिया। पुस्तकों के भीतर था मतलब जो वो पोथियां थी वो उन्हें पढ़ रहे थे, ऐसा नहीं कि वो पुस्तक के अंदर चले गए थे, वो उन्हें पढ़ रहे थे। तो उन्होंने क्या कहा, जैसे हम कभी पढ़ते पढ़ते कह देते हैं हाँ हाँ ठीक है ठीक है कर लो कर लो, तो ऐसे ही उन्होंने, लेखक ने उन्हें बोल दिया कि ठीक है तुम्हें जहां जाना है चले जाओ, इसलिए मैंने उन्हें जाने के लिए कह दिया। दूसरे दिन वह जो है वह गए, मैं समझाता। फिर वो दूसरे दिन जब गए, जब वो पढ़ रहे थे उन तो लेखक को क्या लगा कि उन्हें तो कम से कम दो तीन दिन लगेंगे, है ना, लेकिन वह उसी दिन दोपहर बाद चले आए। लेकिन जो है सुमिति जो है वहां पर आ जाते हैं जहां पर वो अपना आसन लगाकर बैठकर वो पोथियां पढ़ रहे होते हैं, बुद्ध वचन को पढ़ रहे होते हैं, तो वो वहां पर आ जाते हैं। फिर टीनरी गांव वहां से बहुत दूर नहीं था, जिस गांव में उन्हें जाना था वो वहां से बहुत ज्यादा दूर नहीं था। हमने अपना अपना सामान जो है पीठ पर उठाया और भिक्षु नमसे से विदाई लेकर चल पड़े। फिर वो वहां से क्या करते हैं दोनों जने जो है वो वहां पर पोथियां भी पढ़ लेते हैं और जो है आ, जो सुमिति होते हैं उनका भी काम पूरा हो गया होता है कि उन वो सब में अपने गंडे बांट देते हैं। तो वो जो वहां का जो मुखिया था, जो भिक्षु थे वहां के, उनका नाम क्या था, नमसे, उनसे वो विदा लेकर अब जो है अपने आगे की ओर बढ़ने पड़ते हैं। तो ये जो पार्ट था ल्हासा की ओर, यानी कि जो है तिब्बत की राजधानी ल्हासा के बारे में बताया गया, तो इसका एक अंश जो है हमारे लेखक जी ने जो है इसमें सम्मिलित किया है, जिसके बारे में हमने अभी पढ़ा। हमारे लेखक जो थे उस समय में जो है बौद्ध धर्म के प्रति उनकी बहुत रुचि आ गई थी। एक तरीके से कहें तो उन्होंने बौद्ध धर्म को अपना लिया था। तो यहाँ पर उसके भी उन्होंने कुछ अंश दिखाया है, तिब्बत समाज के बारे में बताया है, ठीक है। तो इस पाठ में इन्होंने यही सब बताया है। तो चलिए अब चलते हैं हम अपने प्रश्न की तरफ, जिसे कि जो है अगर आपने ये पाठ आसानी से सुना है तो आप, मैं आशा करती हूँ कि आप उन प्रश्नों के उत्तर दे पाएंगे, और अगर आपने उन प्रश्नों के उत्तर दे दिए तो आप समझ सकते हैं कि आपको ये पाठ बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। यस, लेखक और सुमति घोड़े पर सवार होकर किस स्थान पर पहुंचे? जो लेखक और सुमति थे, जब उन्होंने घोड़ा किया था तो वो किस स्थान पर जाने के लिए किया था? उन्होंने वो जो है लनखोर की ओर जाने के लिए किया था। यस, सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लनखोर समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर था? कितनी ऊंचाई रही होगी वहां पर? सत्रह अट्ठारह हजार फीट ऊंचाई पर था। ठीक, सर्वोच्च स्थान पर देवता का कैसा स्थान था? जो मंदिर की मैंने आपको तस्वीर इतनी देर से दिखा रखी थी, वो कैसा स्थान था? एक तरीके का मंदिर था। वहां पर क्या थे? जो है रंग बिरंगे कपड़ों की जो है आ, एक तरीके से चीरे कर कर सजाया गया था, जानवरों के सींगों से और तरह तरीके की झाड़ियों से मंदिर की सजावट थी, है ना। ऐसा वो मंदिर था। अब जो है लेखक को रास्ते में देरी क्यों हुई थी? क्यों हुई थी रास्ते में देरी? क्योंकि वो रास्ता भटक गए थे, है ना। उन्हें जाना था दाईं तरफ, लेकिन वो मुड़ गए थे बाईं तरफ। लेखक ने अपना कौन सा कसूर घोड़े पर डाल दिया? लेखक ने अपना कौन सा कसूर कि भाई वो रास्ता भटक गए थे, ये कसूर उन्होंने घोड़े पर डाल दिया। क्या कहकर कि जो है भाई मैं तो सही आ रहा था, लेकिन ये घोड़ा बहुत धीरे धीरे चल रहा है, मुझे लगता है कि ये घोड़ा थक गया है। रात में, प्रश्न नंबर छह, रात में उन्होंने उन्होंने भोजन में क्या क्या खाया? क्या क्या खाया था? पहले तो उन्होंने चाय और सत्तू पिया था, ठीक है। अब वहां का कोई डिश थी ना, क्या नाम था उसका? हाँ, उसका नाम था थुक्पा। उन्होंने रात को गर्मा गर्म थुक्पा खाया था। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। लेखक और सुमति किस पहाड़ी पर पहुंचे थे? जब वहां से वो निकल गए थे तो किस पहाड़ी पर पहुंचे थे वो? मतलब पहाड़ी का क्या नाम था? पहाड़ी का नाम था टिनरी समाधि गिरी, ठीक है। वहां से चलकर वो टिनरी समाधि गिरी पहाड़ी पर पहुंचे थे। सुमिति सबको क्या बांट रहे थे? सुमिति का जाने का वहां क्या मोटिव था? सबको गंडे बांटना, जो पतली पतली जो एक तरीके से कागज की स्ट्रिप्स होती हैं उस पर मंत्र लिखकर बांटे जाते हैं, तो वो वही बांटने वहां पर सबको गए थे। सुमिति किन से मिलने शेखर विहार की ओर चले?
मतलब उन्होंने जाना तो आगे था, लेकिन वो उस तरफ ना बढ़कर क्या कहा कि हमारे एक यजमान रहते हैं, हम उस तरफ चलेंगे। तो वो किससे मिलने गए थे? भिक्षु नमसे से मिलने गए थे। शेकर में खेती के भिक्षु कौन थे? वही जिनसे वो मिलने गए थे। कौन थे शेकर विहार में जो खेती के भिक्षु कौन थे? नमसे थे, जो कि एक बहुत ही ज्यादा सज्जन पुरुष थे। मंदिर में लेखक को क्या अद्भुत मिला? मंदिर में उन्हें क्या मिला? उन्हें बुद्ध वचन के मतलब बुद्ध वचन की हस्तलिखित पोथियां मिली, ठीक है, जो कि कितनी थी? 103 थी, जिनके अक्षर बहुत अच्छे थे। तो मतलब उन वो देखकर वो इतना प्रसन्न हो गए, उसमें इतना रम गए, उनको देखकर, जिसको कि कंजूर भी कहा गया, इतना रम गए कि वो बैठकर उसे ही पढ़ने लगे। तो मंदिर में उन्हें जो है बुद्ध वचन की जो है जो कंजूर था वो मिला, जिनको कि वहीं वो आसन लगाकर बैठ गए और उसको पढ़ने लगे। तो बच्चों इसी के साथ जो है हमारा ये पाठ समाप्त होता है, ठीक है। अब कुछ प्रश्न और मैं आपसे पूछना चाहूंगी। यहाँ इसके जो लेखक है उनका नाम क्या है? इस कहानी के लेखक का नाम बताइए। यस, राहुल सांकृत्यायन जी, ठीक है। इन्होंने क्या, इनको क्या कहा जाता था? इनको जो है यात्रा वृत्तांत का पितामह कहा गया है, क्योंकि इन्होंने अपने बहुत सारी एक तो यात्राएं करी और उसके बारे में जो है हमारे Hindi Hindi साहित्य को जो है बहुत सारे कहानियां दी, इसके बारे में अपना लिखा, ठीक है। यहाँ पर कितने लोगों के बारे में मुख्य रूप से बात की गई है? एक तो हाँ, लेखक के बारे में, दूसरे सुमिति जी के बारे में, तीसरा एक ये भिक्षु नमसे के बारे में, ठीक है, चौथे और किसके बारे में यहाँ पर बात की गई है, कोई बताएगा? यस, किसके बारे में? यही सब भिक्षु के बारे में, और जो है नहीं, जो मेन जहां पर किसकी बात की गई है, जो लोगों को मार देते थे, डकैत के बारे में, है ना। तो ये इन यही सब जो है तिब्बत समाज के बारे में बताते हुए इन सब की बातें की गई हैं। तो अगर आप जो को ये सब कुछ समझ में आया, ठीक है, तो आपको इससे पहले वाली वीडियो भी देखनी चाहिए ताकि आपको पूरा पार्ट जो है विस्तार से समझ आ जाए। अब हम नेक्स्ट वीडियो में अपने NCERT के सॉल्यूशंस करेंगे, तो जिसको भी सॉल्यूशंस देखने हो तो वहां से देख सकता है, ठीक है। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, हंसते रहिए, जय हिंद।